सकेगा। इसके लिए क्लिनिकल एक्सपर्ट कमेटी की सिफारिशों को आधार बनाया गया है। एक्सपर्ट की रिपोर्ट का गहन मूल्यांकन करने के बाद डीसीजीआई ने एसआईआई को क्लिनिकल ट्रायल करने की मंजूरी दी है। वैक्सीन के शुरुआती परीक्षण रिपोर्ट सकारात्मक आई है। ये वैक्सीन एंटीबॉडी बनाने के साथ ही व्हाइट ब्लड सेल भी पैदा करती है, जिसे किलर यानी टी सेल भी कहते हैं। देश में उस वैक्सीन का ट्रायल 18 साल से ज्यादा उम्र के 1600 स्वस्थ लोगों पर किया जाएगा। ब्रिटेन में पांच जगहों पर इस वैक्सीन के दो चरणों का परीक्षण किया गया था, जिसमें इसे सुरक्षित पाया गया। इससे एंटीबॉडी भी बन रही है। एसआईआई और एस्ट्राजेनेका के बीच इस वैक्सीन को लेकर समझौता हुआ है। उम्मीद है कि इस परीक्षण का परिणाम सफल रहने पर भारत में भी वैक्सीन का उत्पादन शुरू हो जाएगा। ये वैक्सीन एंटीबॉडी बनाने के साथ ही व्हाइट ब्लड सेल बनाने में भी सक्षम है। वैक्सीन विकसित करने के साथ ही देश में कोविड 19 के प्रसार को रोकने के लिए केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय समय समय पर आवश्यक दिशा निर्देशों और स्वास्थ्य के आधारभूत ढांचे को भी विकसित कर रहा है। अनलॉक तीन के तहत पाँच अगस्त से खुलने वाले जिम और योग संस्थानों के लिए भी मंत्रालय ने दिशा निर्देश जारी कर दिए हैं। लोगों को एक दूसरे से हमेशा छह फीट की दूरी के नियम का पालन करने और मास्क के अलावा जिम में फेस कवर पहनने की भी सलाह दी गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय ने अल्कोहल युक्त साबुन से बार बार हाथ धोने, खांसते छींकते वक्त मुंह नाक ढके रहने के अलावा थूकने पर पूर्ण पाबंदी लगाई है। वहीं सभी को आरोग्य सेतु ऐप का इस्तेमाल करने पर भी जोर दिया गया है। सामाजिक दूरी के नियमों का पालन करने और जांच में तेजी आने की बदौलत कोविड 19 संक्रमित मरीजों के स्वस्थ होने की दर में लगातार वृद्धि हो रही है। स्वास्थ्य मंत्रालय के ताजा आंकड़ों के अनुसार भारत में अभी कुल संक्रमित लोगों की संख्या अठारह लाख तीन हजार छह सौ छियानवे है, जिसमें से ग्यारह लाख छियासी हजार दो सौ तीन लोग ठीक हो चुके हैं। पिछले 24 घंटों में तीन लाख इक्यासी हजार सत्ताईस नमूनों की जांच की गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय ने महामारी के प्रसार को रोकने के लिए जांच क्षमता में वृद्धि की है और प्रति 10 लाख इसमें चौदह हजार छह सौ चालीस की बढ़ोतरी हुई है। कुल मिलाकर देश में तेजी से टेस्टिंग हो रही है और डॉक्टरों।
दोनों नेताओं ने टेलीफोन पर हुई बातचीत में एक दूसरे को ईद उल अजहा की शुभकामनाएं भी दी। राष्ट्रपति गनी ने अफगानिस्तान की आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए सही समय पर भोजन और डॉक्टरी सहायता की आपूर्ति करने के लिए प्रधानमंत्री का धन्यवाद किया। बयान के अनुसार पीएम मोदी ने शांतिपूर्ण, समृद्ध और समावेशी अफगानिस्तान की आकांक्षा कर रहे अफगान के लोगों के प्रति भारत की कटिबद्धता दोहराई। बयान में कहा गया कि दोनों नेताओं ने इस क्षेत्र में उभरती सुरक्षा स्थिति के साथ साथ आपसी द्विपक्षीय हितों वाले अन्य क्षेत्रों पर भी विचार विमर्श किया।